हेलो प्रिय दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Ashish Chikna में। तो दोस्तों बात करते हैं आज आपके सामने दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट लेके आए हैं। तो दोस्तों आपके कमेंट आ रहे थे कि सर हमें ये बताइए कि Airforce Y Group का सिलेबस क्या-क्या है। तो दोस्तों आपके कमेंट को देखते हुए हमने आपके लिए एक दोस्तों वीडियो बनाने का निश्चय लिया है और दोस्तों आपके सामने हम प्रस्तुत कर रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरा के पूरे बारे में बताया जाएगा कि Airforce Y Group का जो सिलेबस है और एग्जाम पैटर्न है वो क्या-क्या रहेगा। आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी कि आपके जो फेज होते हैं, फेज इसमें दो होते हैं, पहला और दूसरा। तो दोस्तों फेज के बारे में चर्चा होगी कि प्रथम फेज के अंदर क्या होता है, द्वितीय के अंदर क्या होता है। तो दोस्तों आपको जो स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा एग्जाम जो पैटर्न है, जिसमें आपके पास फेज नंबर वन में टोटल जो मार्क्स की संख्या है वो कितनी रहेगी, पचास संख्या रहेगी। और नंबर ऑफ जो क्वेश्चन है, टोटल जो क्वेश्चन भी कितने रहेंगे, पचास ही इसके क्वेश्चन रहेंगे। और जिनकी टाइम लिमिट कितनी रहेगी, 45 मिनट टाइम लिमिट रहेगी। और नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी और वो कितनी रहेगी, 0.25 इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी। अब बात कर लेते हैं, सबसे पहले आपको हम बता दें कि इसमें क्या-क्या है। तो दोस्तों मैंने स्क्रीन के ऊपर भी लिख रखा है आपके सामने कि फेज वन और फेज टू। तो दोस्तों फर्स्ट फेज नंबर फर्स्ट में क्या होगा, आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा। और फेज नंबर सेकंड का मतलब क्या है, इसमें फिजिकल फिटनेस एबिलिटी। जिन्होंने फेज वन के टेस्ट को जो ऑनलाइन टेस्ट होगा, जिसमें आपको पता है कि भाई आपके जनरल अवेयरनेस और दोस्तों आपके पास रीजनिंग आएगी एक तो, और दोस्तों सेकंड आपके पास इंग्लिश आएगी। तो दोस्तों इसके जो जिन्होंने प्रथम टेस्ट क्वालिफाई कर लिया वो ही फेज नंबर सेकंड में अप्लीकेबल है, उन्हीं का ही फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। अब बात कर लेते हैं आपके सामने कि जो फेज वन में जो ऑनलाइन एग्जाम होगा उसमें इंग्लिश के कितने परसेंट आएंगे, रीजनिंग के कितने परसेंट आएंगे और जनरल अवेयरनेस के कितने परसेंट आएंगे। तो प्रथम बात कर लेते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश में बीस क्वेश्चन आएंगे, जिनके लिए बीस ही आपके पास क्या रहेंगी, मार्क्स की संख्या रहेगी। और रीजनिंग और जनरल एबिलिटी के दोस्तों कितने आएंगे, तीस क्वेश्चन आएंगे और तीस नंबर का रहेगा। और आपके सामने दोस्तों पूरा चार्ट दिखा देते हैं, सब्जेक्ट लिख रखा है हमने, नंबर ऑफ क्वेश्चन लिख रखे हैं और मार्क्स भी साथ दे रखे हैं और ड्यूरेशन भी आपके सामने हमने दे रखा है कि इंग्लिश के कितने क्वेश्चन आएंगे, बीस परसेंट आएंगे और बीस ही मार्क्स हैं। और रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस जिसकी शॉर्ट फॉर्म है आर ए जी ए, तो दोस्तों इसके तीस आएंगे तो तीस नंबर है, टोटल हो गए पचास क्वेश्चन हो गए, पचास ही नंबर हो गए और duration of a time forty five minute का रहेगा।
अब बात कर लेते हैं air force Y group phase two की। तो बात कर लेते हैं, आपको मैंने बता दिया कि फ़ेज़ वन का ही फ़ेज़ सेकंड लिया जाएगा और फ़ेज़ सेकंड में जो मैंने अंडरलाइन कर रखा है रेड कलर से, उसमें फ़िज़िकल फिटनेस टेस्ट है। और दोस्तों जो मैंने पेंसिल से बता रखा है कि फ़िज़िकल फिटनेस टेस्ट में क्या क्या क्राइटेरिया रहेगा और आपके पास टाइमिंग क्या क्या रहेगा। पहली इसकी जो रनिंग रहेगी वो 1.6 किलोमीटर की रनिंग रहेगी और जिसके लिए टाइम रखा गया है 6.5, साढ़े छः मिनट का टाइम रखा गया है। 10 इसके पुशअप होंगे, 10 सिटअप्स होंगे और 20 इसके स्क्वेट्स होंगे आपको लगाने हैं। तो दोस्तों फिजिकल फिटनेस हो जाएगी सभी की। पहले इसका जो टेस्ट है वही मेन है। तो दोस्तों आपको जो पता है वही 6.5 मिनट के अंदर कितना किलोमीटर दौड़ना है, 1.6 किलोमीटर की रनिंग है। ये दोस्तों नॉर्मल हो जाती है, किसी प्रकार की टेंशन न लें। और आप जो Airforce Y Group का जो विद्यार्थी सिलेबस देख रहे हैं वो अपने ओनली इसके जो टेस्ट की तैयारी कर ले, फिजिकल फिटनेस इसकी हो जाएगी। आप किसी प्रकार की टेंशन नहीं लें। रनिंग में जैसे आप दौड़ते हैं थोड़ा बहुत दौड़ते रहें, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। पुशअप अपने लगाते रहें, सिटअप्स लगाते रहें और 20 स्क्वेट्स लगाते रहें। क्राइटेरिया आप मान चलो 15-15 आपके रेगुलर हैबिट डाल लें। तो दोस्तों अब बात करेंगे इसके जो आपका जो एग्जाम है इंग्लिश में क्या-क्या पोर्शन आएगा उसकी आपके सामने चर्चा करते हैं। तो दोस्तों Airforce group Y English का जो सिलेबस रहेगा वो 2021 के पैटर्न के अंतर्गत क्या-क्या रहेगा। तो प्रथम बात लेके चलते हैं, कॉम्प्रिहेंशन जो पैसेज होता है आपके सामने वो रहेगा। फिर बात करते हैं ग्रामर का पोर्शन रहेगा। थर्ड बात कर लेते हैं वर्ड फॉर्मेशन होंगी। वर्ड फॉर्मेशन किससे कैसे, नाउन फ्रॉम वर्ब से और एडजेक्टिव से। नाउन आपने वर्ब से बनाने हैं, नाउन फ्रॉम एडजेक्टिव आपके सामने किससे बनाने हैं, एडजेक्टिव से बनाने हैं। फिर इसमें प्रीपोजिशन रहेंगे, डिटर्मिनेशन ए एन दा रहेगा, नाउन और प्रोनाउन रहेंगे, मॉडल्स रहेंगे और क्लाज रहेंगी। क्लाज के जो ब्रैकेट में लिख रखा है नाउन, एडजेक्टिव और दोस्तों लिख रखा है रिलेटिव। फिर इसमें कंजक्शन का जो पोर्शन है वो भी इसमें शामिल होगा। और दोस्तों आप ये साथ साथ नोट करते रहें या फिर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जो आपका पूरा का पूरा हम सिलेबस लेके आए हैं, आपके कहने के ऊपर हम सिलेबस लेके आए हैं। काफ़ी मेरे पास व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे काफ़ी मैसेज आ रहे थे और दोस्तों चैनल पे भी आ रहे थे कि सर हमें, और काफ़ी फ़ोन भी आ रहे थे कि सर सिलेबस के बारे में बताइए कि इसका जो सिलेबस है हम तैयारी कर रहे हैं एयरफोर्स एक्स ग्रुप की, हम तैयारी कर रहे हैं Airforce Y Group की। तो दोस्तों आज आपके सामने हम लेके आए हैं Airforce Y Group का। तो दोस्तों Airforce Y Group में इंग्लिश है। इंग्लिश में दोस्तों आप ये नोट कर लें अपना अपना जो सिलेबस है।
इसकी पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। तो दोस्तों लास्ट आपके पास कंजक्शन का हो गया, यहाँ तक आपने नोट कर लिया होगा। अब चलते हैं इससे आगे। तो दोस्तों इससे आगे देखिए भाई, कंजक्शन के बाद में एडवर्ब क्लाज आएंगे, फिर आपके सामने पेपर में मिलेगा इसके बेस के पर्सन सब्जेक्ट वर्ब, फिर उसके बाद वर्ब की फॉर्मेशन और एरर और उसके यूज मिलेंगे। फिर बात करेंगे सेंटेंस के जो ट्रांसफॉर्मेशन है उसकी चर्चा होगी, सिंपल होगे, नेगेटिव होगे, कंपाउंड होगे, कॉम्प्लेक्स होगे। फिर बात रहेगी आपके सामने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन रहेगा, फिर सिंटोनियम और एंटोनियम रहेंगे और स्पेलिंग के जो एरर हैं, स्पेलिंग के जो एरर अतिरिक्त स्थान वाले वो रहेंगे, और इडियम एंड फ्रेज जो आपके पास मुहावरे और लोकोक्तियाँ हैं वो आपके पास सामने इसमें आपको देखने को मिलेगी Airforce Y Group के एग्जाम के अंदर। तो दोस्तों यहाँ तक की बात आप नोट कर लें पूरी की पूरी। दोस्तों आपके सामने हम इस वीडियो के माध्यम से अपडेट दे रहे हैं। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आती जा रही है तो दोस्तों अपने जो साथी हैं उन तक भी इस वीडियो को पहुंचा दे, ताकि उनको ही पता लग सके कि वो जो Airforce Y Group की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जो सिलेबस का क्या-क्या पैटर्न रहा है और दोस्तों क्या-क्या उन्होंने पढ़ना है, कौन-कौन से टॉपिक के अंदर ज़्यादा ज़्यादा माइंड देना है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इससे आगे, ये तो इंग्लिश का पोर्शन दोस्तों ख़त्म हो चुका है। अब बात करते हैं इससे आगे Airforce Group Y रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस का क्या रहेगा सिलेबस। तो पहली बात करते हैं न्यूमेरिकल सीरीज रहेगी, फिर बात करते हैं distance and direction sign test रहेंगे, उनके बेस पे क्वेश्चन आपके सामने देखने को मिलेंगे। फिर बात करते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशन आपको देखने को मिलेंगे, नंबर और टाइम सीक्वेंस टेस्ट आपके पास रैंकिंग मिलेगा। फिर आपके सामने assignment artificial value to the क्या लिख रखा है आपके सामने मैथमेटिकल डिजिट के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, insert correct and mathematical sign के क्वेश्चन मिलेंगे, ह्यूमन रिलेशन के मिलेंगे और कोडिंग और डिकोडिंग आपके सामने मिलेंगे। तो दोस्तों सर्कल से आपके सामने दोस्तों ये जो हेडलाइन लिख रखी है दोस्तों ये है इंपॉर्टेंट है, ये आपने बिल्कुल छोड़नी नहीं। ह्यूमन रिलेशन जैसे आपके सामने कि भाई आपसे पता कर ले कि जैसे फोटो दे दे, इस फोटो में आपसे ये पूछा गया है कि ये फोटो आपके दादा की है, दादा की फोटो है तो दादा के आपके पास फोटो है तो आपके पास जैसे कोई भी जैसे रिलेशन का क्या होता है, ह्यूमन रिलेशन का जैसे रक्त संबंधी जो क्वेश्चन होते हैं, दादा की फोटो की ओर इशारे करते हुए एक ने कहा, ऐसे क्वेश्चन आपको मिलते हैं।
फिर बात करते हैं इसके आगे, तो दोस्तों कोडिंग और डिकोडिंग से आगे बताते हैं। ओड मैन आउट के क्वेश्चन मिलेंगे, म्यूचुअल रिलेशन प्रॉब्लम मिलेंगे, टालेस्ट यंगेस्ट रिलेशन मिलेंगी और आपके सामने एंड ये एनालॉगी मिलेंगी, नॉन वर्बल रीजनिंग मिलेगी, फिर नंबर कोडिंग मिलेगा, नंबर पजल मिलेगा, रेशियो और प्रोपोर्शनल के बेस पे आपके सामने क्वेश्चन मिलेंगे, एवरेज के बेस पे क्वेश्चन मिलेंगे, एलसीएम एंड एचसीएफ के क्वेश्चन मिलेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन मिलेंगे, टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड के बेस पे क्वेश्चन मिलेंगे, परसेंटेज और आपके सामने सिंप्लीफिकेशन ऑफ नंबर मिलेंगे और आपके सामने फ्रैक्शंस के जो भी क्वेश्चन है आपके सामने गिवन मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ तक की बात आप नोट कर लें, फिर हम चलेंगे इससे आगे। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरी की पूरी जानकारी दे रहे हैं कि भाई आपके सामने Airforce Y Group का जो सिलेबस है उसमें क्या-क्या जानकारी आपको मिलेंगी, इसमें सारे के सारे अपडेट आपके सामने हम लेके आए हैं। तो दोस्तों आपका फ्रैक्शन तक का काम हो गया, आप जल्द जल्दी नोट करते रहें। यदि आप नो, दोस्तों नोट नहीं कर रहे हैं तो दोस्तों आप अपने जो जैसे स्क्रीनशॉट ले लेते हैं दोस्तों, आप इनका स्क्रीनशॉट लेते रहें। अब बात करेंगे कि भाई फ्रिक्शन से आगे क्या-क्या पोर्शन आपका रिमेनिंग है इसमें, वो भी आपको इस वीडियो के माध्यम से हम बता रहे हैं। और दोस्तों तो दोस्तों आप देखिए, एरिया ऑफ ट्रायंगल के बेस पे क्वेश्चन मिलेंगे, area of square, area of rectangle के। फिर बात कर लेते हैं एरिया के बाद में surface area of the volume of cuboid के बेस पे, सिलेंडर के बेस पे, कोण के बेस पे, सफियर के बेस पे, और जो प्रोबेबिलिटी होती है प्रायिकता जिसे हिंदी में बोलते हैं उसके बेस पे क्वेश्चन मिलेंगे। सिंपल ट्रिग्नोमेट्री के बेस पे आपके क्या क्वेश्चन मिलेंगे, साइन के, कोस के, टेन के, कोट के, सीकेंट के, ऐसे दोस्तों क्वेश्चन। उनकी वैल्यू दोस्तों जो ट्रूथ टेबल है, ट्रूथ टेबल नहीं, उसकी जो जैसे टेबल होती है टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू बताई है दोस्तों, उसके बेस पे आपके पास क्वेश्चन मिलेंगे। आप टेबल जरूर याद कर लें। जनरल साइंस के जो क्वेश्चन है आपको वो मिलेंगे, सिविल्स के क्वेश्चन मिलेंगे, ज्योग्राफी और दोस्तों करंट जो इवेंट हैं, जो आपके पास जो करंट जो इवेंट जैसे अभी क्या हो रहा है, अभी जैसे आपके पास करंटली जो क्वेश्चन बनते हैं जिसे आप करंट अफेयर बोलते हैं, जो करंटली जो क्वेश्चन बने हुए हैं, जैसे अभी आपके सामने अभी था किसानों का जो आंदोलन हुआ था उसके बेस पे क्वेश्चन पता कर लिए, कोई भी बजट पास कर लिया, कोई भी धारा के बेस पे क्वेश्चन आपके पास मिल गए। फिर इसके बाद बात करते हैं भाई जैसे ज्योग्राफी में आपके पास क्वेश्चन मिल गए, ज्योग्राफी बाद दोस्त इसकी करंट इवेंट के बारे में बता दिया, और दोस्तों आपके सामने हिस्ट्री के बाद बारे में दोस्तों क्वेश्चन इसके मिलेंगे। और बेसिक जो कंप्यूटर जो ऑपरेशन है बेसिक जैसे जिन्होंने तीन महीने का जो कोर्स लेते हैं, जो उनका जो बेसिक जो कंप्यूटर होता है उनमें जो सिखाते हैं बेसिक कंप्यूटर के बारे में, इनपुट आउटपुट, ऐसे ही आपके पास क्वेश्चन मिलेंगे। तो दोस्तों यदि आपको हमारी यह वीडियो दोस्तों पसंद आई तो दोस्तों अपने आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे जो आपको बेल आइकन का बटन दिख रहा है उसको प्रेस कर लें, ताकि भविष्य में हर प्रकार के दोस्तों सिलेबस रिलेटेड लगा लो, चाहे कोई इन्फॉर्मेशन आपके पास है जैसे कोई फॉर्म से लेके लगा लो, या फिर आपके सामने दोस्तों हम जो कोर्स करवा रहे हैं फिजिक्स का, तो दोस्तों उससे बेस पे लगा लो। हर इन्फॉर्मेशन आपके चैनल के माध्यम से सबसे पहले आप तक हम पहुंचाते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।